नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है भारतीय आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को ज्वाइन करने के लिए। दोस्तों भारत सरकार ने Agnipath yojana शुरू कर दी है। Agnipath yojana के बारे में आज कैबिनेट ने क्लियरेंस दे दिया है। भारतीय सेनाओं के प्रमुख चीफ और राजनाथ सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से agnipath yojana के बारे में संपूर्ण जानकारी साझा की है। यहां पर दोस्तों इस वीडियो सेशन में मैं आपको डिटेल से इस योजना के बारे में बताने वाला हूं। कौन इसमें भर्ती हो सकता है, कितना इसमें पैकेज आपको मिलेगा, क्या इसमें योग्यता है, क्या इसमें शर्तें हैं, डिटेल से जानने के लिए वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पर बताया गया है agnipath yojana सेवा की शर्तें। तो सबसे पहले तो देखिए अग्निवीर आपकी रैंक इसमें रहने वाली है और Agnipath इस योजना का नाम रखा गया है। तो अग्निवीरों का नामांकन प्रशिक्षण अवधि सहित चार साल के लिए किया जाएगा, यानी आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो चार साल के लिए होगा, जिसमें आपकी जो ट्रेनिंग है वो भी शामिल होगी। इसके बाद में दोस्तों अग्निवीर संबंधित श्रेणियों पेशों पर लागू चिकित्सा पात्रता शर्तों को पूरा करेंगे। जो चिकित्सा की शर्तें हैं वो इसमें लागू की गई है। जैसे इंडियन आर्मी में जब भर्ती होती है तो इसमें आपका मेडिकल होता है, तो ठीक उसी प्रकार इसके अंदर भी जो मेडिकल की शर्तें हैं वो लागू रहेगी। इसके बाद में यहां पर बताया गया शत प्रतिशत अग्निवीरों को नियमित संवर्ग में नामांकन का विकल्प चुनने का भी विकल्प दिया जाएगा। यहां पर कहने का मतलब यह है कि चार साल की सेवा के बाद भी आप इसमें परमानेंट हो सकते हो, आपको यह अवसर प्रदान किया जाएगा। यहां पर दोस्तों जितने भी अग्निवीर होंगे उनमें से पच्चीस प्रतिशत अग्निवीरों को सशस्त्र बलों के नियमित समवर्ग में नामांकित किया जाएगा। पच्चीस प्रतिशत को परमानेंट किया जाएगा और ये जो पच्चीस प्रतिशत लोग परमानेंट होंगे ये पंद्रह साल के लिए परमानेंट हो जाएंगे, यानी इनकी नौकरी पंद्रह साल के लिए हो जाएगी। अब यहां पर दोस्तों ये जो पच्चीस प्रतिशत है इसके अंदर सभी को शामिल किया गया है, कोई भी आगे आवेदन कर सकता है। जैसे ही आपकी सेवा चार साल की पूर्ण हो जाएगी उसके बाद में आप जो है पच्चीस प्रतिशत का जो बैच होगा उसके अंदर शामिल हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए सिलेक्शन का एक अलग क्राइटेरिया होगा। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं कि इसमें आपको क्या लाभ मिलने वाला है, कितनी आपकी सैलरी रहने वाली है। यहां पर दोस्तों बताया गया है टर्मिनल लाभ सेवा निधि पैकेज। एक तो इसमें आपको डायरेक्ट सैलरी मिलेगी और एक आपको इसमें सेवा निधि का पैकेज दिया जाएगा। दोस्तों प्रत्येक अग्निवीर को अपने मासिक पैकेज के तीस प्रतिशत का योगदान व्यक्तिगत अग्निवीर समूह फंड के लिए करना होगा। यानी जितनी भी आपकी सैलरी होगी, मैं बता देता हूं आपकी जो सैलरी है वो तीस हजार से लेकर चालीस हजार होगी। जब आपकी ज्वाइनिंग होगी तब आपकी सैलरी तीस हजार होगी और जब आप रिटायर हो जाओगे यानी चार साल की जो सेवा आपकी पूरी हो जाएगी तो चौथे साल में आपको सैलरी मिलेगी चालीस हजार रुपए। तो ये जो आपका वेतन है इसमें से तीस प्रतिशत जो पैसा है वो डायरेक्ट जाएगा अग्निवीर समूह फंड के अंदर और सत्तर प्रतिशत जो पैसे हैं वो आपके अकाउंट में आपके अकाउंट में सैलरी के रूप में आ जाएंगे। ये बात ध्यान से समझिएगा, मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। सेवा अवधि पूरी होने के बाद आपको 11.71 लाख रुपए एक ही मुश्त में दिए जाएंगे, जो कि होंगे सेवा निधि पैकेज के अंदर से, और ये कर मुक्त होंगे, टैक्स फ्री होंगे। इनको आपको इन, इन पे आपको एक रुपया भी टैक्स नहीं देना है। दोस्तों सेवा निधि पैकेज में अग्निवीर का योगदान, उस पर ब्याज और सरकार की तरफ से उपयुक्त योगदान भी शामिल रहेगा और अग्निवीरों को बैंक से लोन लेने का भी ऑप्शन मिलेगा। इस बात को थोड़ा सा आप डिटेल में समझ लीजिए, मैं आपको समझा देता हूं। यहां पर देखिए दोस्तों, आपको पहले साल तीस हजार रुपए सैलरी मिलेगी, इक्कीस हजार रुपए आपके अकाउंट में आ जाएंगे और नौ हजार रुपए आपके चले जाएंगे सेवा निधि फंड के अंदर। इसके बाद में नौ हजार रुपए आपको सरकार देगी अपनी तरफ से, ठीक है। तो हर साल अगर हम देखें तो आपकी जो सैलरी है वो बन जाती है इक्कीस हजार अकाउंट में और अठारह हजार रुपये आपके फंड में बन जाते हैं, ठीक है। तो सैलरी यहाँ पर लगभग चालीस हजार रुपये फर्स्ट मंथ में आपकी स्टार्ट हो जाएगी। और उसके बाद में देखिए आपका जो चौथा साल होगा, फोर्थ ईयर होगा, उसमें आपकी सैलरी होगी चालीस हजार रुपये। चालीस में से अट्ठाईस हजार रुपये आपके अकाउंट में आ जाएंगे, बारह हजार रुपये चालीस हजार में से फंड में चले जाएंगे और बारह हजार रुपये सरकार अपनी तरफ से फंड में डालेगी। तो चौबीस हजार रुपये ये और चालीस हजार रुपये ये, इसका मतलब चौसठ हजार रुपये आपका वेतन होगा चौथे साल में। तो बहुत बड़ी बात है। और ये जो योजना है इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं है, क्योंकि जो योग्य होंगे वो आगे पंद्रह साल तक परमानेंट भी इसमें काम करेंगे। तो बहुत अच्छी बात है, इसमें कहीं पर भी कोई समस्या वाली बात नहीं है। अब देखिए एक बड़ा फायदा मैं आपको दिखाता हूं कि देखो यहां पर जो आपकी सैलरी है उसमें से चार साल में पैसे कटेंगे पांच पॉइंट जीरो दो लाख, ठीक है, यानी पांच लाख दो हजार के आसपास आपके पैसे आपकी सैलरी में से फंड में जमा होंगे और पांच पॉइंट जीरो दो लाख रुपए सरकार देगी आपको। तो जब आप चार साल की नौकरी पूरी कर लोगे तो आपको ग्यारह पॉइंट सात एक लाख, मतलब ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपए एक मुश्त में आपको दिए जाएंगे और उन पर आपको एक रुपया भी टैक्स जमा नहीं करवाना पड़ेगा। साथ में आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा जिसके माध्यम से आपको इन फ्यूचर जॉब भी मिलेगी। अब दोबारा से समझिए, मैं आपको आगे बताता हूं इसके बारे में। तो यहां पर देखिए मैंने आपको लाभ बता दिया। अब देखिए सेवा की क्या शर्तें हैं। अग्निवीरों को किसी भी रेजिमेंट, यूनिट, प्रतिष्ठान में तैनात किया जा सकता है, पहली बात ये तो ये तो होता ही है, आपको पता है। इसके बाद में दूसरी शर्त यह है, अग्निवीर सशस्त्र बलों में एक जिला रैंक बनाएंगे। सशस्त्र बलों के अंदर क्या बनेगी, एक जिला रैंक बनेगी। अपनी सेवा अवधि के दौरान अग्निवीरों को एक विशिष्ट प्रतीक चिन्ह भी दिया जाएगा। जिस तरह से इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स का प्रतीक चिन्ह है, उसी तरह आपको भी एक स्पेशल प्रतीक चिन्ह दिया जाएगा। उसके बाद में देखिए मैं आपको बताता हूं, विषय पर मौजूदा दिशा निर्देश के अनुसार अग्निवीर सम्मान और पुरस्कार के भी हकदार होंगे। आपको भी सम्मान और पुरस्कार इसके अंदर मिलेगा अगर आप बहादुरी दिखाओगे, आप अच्छा काम करोगे तो। ये होगी सेवा की शर्तें। इसके बाद में दोस्तों किस प्रकार से इसमें आपका चयन होगा और क्या उम्र सीमा रहेगी, तो मैं आपको बता दूं कि आपको साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल तक इसमें चयन हो जाएगा। साढ़े सत्रह से लेकर 21 वर्ष के जो अभ्यर्थी होंगे वो इसमें शामिल हो पाएंगे। सेवा की जो अवधि है वो प्रशिक्षण सहित चार साल की रहेगी और सिक्स मंथ की आपकी इसमें ट्रेनिंग होगी। पारदर्शी, केंद्रीकृत और स्वचालित इसमें चयन प्रक्रिया होगी, तो चयन प्रक्रिया में किसी प्रकार की गड़बड़ी नहीं होने वाली है। सेवा संबंधी सेवा अधिनियम और विनिमय के तहत अग्निवीरों का इसमें क्या होगा, नामांकन होगा और अखिल भारतीय सभी वर्ग इसमें नामांकन कर सकते हैं। यानी ये जो वैकेंसी है ये ऑल इंडिया लेवल की होगी, इसमें मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। और अग्निवीरों का केंद्रीकृत डेटा और रिकॉर्ड होगा, पूरा रिकॉर्ड आपका जो है वो अलग से इसमें स्टोर किया जाएगा। अब सैलरी के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब मैं दोस्तों आपको बता दूं कि इसमें इस साल कितने पदों पर भर्ती होगी। तो दोस्तों इस साल इसमें लगभग अड़तालीस हजार पदों की बात की गई है कि लगभग अड़तालीस हजार पदों पर इसी साल वर्ष 2022 में भर्ती करवाई जाएगी। तो तैयार हो जाइए, मौका आपके लिए तैयार है, अवसर आपके लिए तैयार है और जी जान लगा देना इस भर्ती में सिलेक्शन लेने के लिए और जी जान लगा देना चार साल बाद में परमानेंट होने के लिए। बहुत अच्छी पैकेज है, बहुत अच्छी आपको सैलरी मिलेगी और बहुत अच्छी ये योजना गवर्नमेंट ने लागू की है, इसमें कोई बुराई वाली बात मुझे नज़र नहीं आती है। आपको क्या लगता, लगता है agnipath yojana को लेकर, ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और इसी तरह की अपडेट वीडियो पाने के लिए Today Talk चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Today Talk आपके लिए सही समय पर सही जानकारी लेकर आता है, हर रिक्रूटमेंट के बारे में, हर भर्ती के बारे में आपको सटीक जानकारी प्रोवाइड करवाता है। तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि वहां भी आपको अपडेट्स मिलती रहे। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।